Hello everyone, my name is Pranjal Kalita and welcome back to the channel. अब आप में से काफ़ी सारे ऐसे लोग थे जो मुझे मैसेज कर रहे थे टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे और कमेंट भी कर रहे थे मेरे प्रीवियस एक्सेंचर वाली वीडियो पे, और उनको काफ़ी सारे डाउट थे जो क्लियर नहीं थे। So in this video I am gonna you know answer all of those questions और मैं ट्राई करूँगा अपने लेवल पे जितने ज़्यादा मैं आपके क्यूरीज सॉल्व कर पाऊँ ताकि आपके लिए ईजी हो जाए आगे का प्रोसेस और आप जान जाए जो आपको जानना है। Okay, now this is a vlogging channel but I am still making videos like this just to help you guys, ठीक है। तो इसी बात के लिए इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना, क्योंकि मैं जितने क्वेश्चंस मेरे को पूछे गए हैं उतने मैंने ज़िंदगी में आंसर नहीं किए, बट मैं आज करने वाला हूँ। ओके, तो मैं पूरा स्टार्टिंग से, क्योंकि मैंने अपना इंटरव्यू प्रोसेस क्लियर कर लिया है, तो मैं स्टार्टिंग से एकदम मतलब जो हमारा एप्टीट्यूड राउंड होता है, then coding round होता है, then communication round होता है, वो सब के बारे में मैं आपको एक हल्का सा आइडिया भी दे दूंगा। और जितने भी क्वेश्चंस हैं रिलेटेड, जितने भी मेरे को पूछे गए हैं, जैसे कि आप देख सकते हो ये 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 सभी क्वेश्चंस के और इसी तरह के जो रेलेवेंट क्वेश्चंस हैं उन सब के ही आंसर दूंगा। So without wasting any further more time, let's get into the video. Okay, तो हम स्टार्ट करते हैं अपने सबसे पहले राउंड से, जो होता है हमारा एप्टीट्यूड टेस्ट। अब एक्सेंचर का प्रोसेस ऐसा है कि आपको यहाँ पे तीन चार राउंड से गुजरने पड़ते हैं। The very first one is the aptitude round which is an elimination round. तो इसमें आपको जो नॉर्मल जो हमारे aptitude, logical reasoning, verbal, quantitative, ये सब का मतलब सॉल्व करना पड़ता है। And this is an elimination round, मतलब अगर आप इसमें कट ऑफ पार नहीं करते, जो भी उन उनकी तरफ से सेट होगा वो बताया नहीं जाता कितना कट ऑफ होता है, बट अब मान के चलिए आपको मतलब अच्छा करना होता है इसमें, तभी जाके आप कोडिंग राउंड के लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। अब ये जो एप्टीट्यूड राउंड वगैरह होता है ये सबसे पहला राउंड होता है, इसके बाद ही आप आगे बढ़ेंगे। तो फिर जो लोग इसको क्लियर कर लेते हैं then immediately उसी टाइम पे आपको ब्राउज़र क्लोज नहीं करना पड़ता, आपको कोडिंग राउंड मिल जाता है। अब कोडिंग टेस्ट में दो क्वेश्चंस आते हैं और ये जो कोडिंग राउंड है इससे बहुत सारे मतलब ऐसे सवाल थे जो लोगों को थे, तो वो लोग मेरे को भी पूछ रहे थे, तो मेरे को जितना पता है मैं आपको बताने वाला हूँ। तो बात करते हैं सबसे पहले, क्योंकि इसमें दो कोडिंग टेस्ट होते हैं, तो जो सबसे पहला ऑब्वियसली क्वेश्चन आता है कि मतलब अगर दोनों हमने मतलब नहीं किए, अगर कर नहीं पाए या फिर सही से ये कंपाइल नहीं हुआ या फिर टेस्ट केसेस रन नहीं हुए तो क्या होगा, क्या हम एलिजिबल होंगे कम्युनिकेशन राउंड के लिए? तो मैं बताना चाहूँगा कि इन that case यार ऑब्वियसली देखो पहला वाला एलिमिनेशन राउंड था बट कोडिंग एलिमिनेशन राउंड नहीं है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि मतलब अगर आप दोनों ही नहीं करोगे तो आप एलिजिबल हो जाओगे अगले राउंड के लिए। The thing is that कि जो भी मतलब जो हमारा फर्स्ट जो राउंड था उसके नंबर और जो हमारा सेकंड राउंड है कोडिंग टेस्ट उसके नंबर जुड़ के ही आपका सिलेक्शन डिसाइड होता है for the next third round, जो कि है हमारा कम्युनिकेशन असेसमेंट। जिसका मतलब है अगर आप इसमें बिल्कुल अच्छा नहीं करते कोडिंग में तो मैं बोलूँगा यार जो चांसेस है वो स्लाइटली कम हो जाते हैं। So at least try to compile one code properly. तो अब आते हैं हम अपने सेकंड क्वेश्चन पे। तो एक पर्सन ने मुझे पूछा था कि ब्रो मैंने तो दोनों ही कोड अच्छे से किए हैं, तो फिर क्या मेल में लिखा होगा कि मैं मतलब एफ ए सी या फिर ए एस सी के लिए सेलेक्ट हुआ हूँ? देखो मैंने अभी इंटरव्यू दिया है और मैंने बाकियों से भी बात की है जिन लोगों ने इंटरव्यू दिया है और उन्होंने किसी किसी ने क्लियर भी कर लिया है जिनका रिजल्ट ऑलरेडी आ चुका है। तो अकॉर्डिंग टू डैम मेल में फ़िलहाल तो कुछ लिखा नहीं होता है कि you are selected for A S C और एफ एस सी, बट अगर आपने दोनों कोडिंग राउंड किए हैं तो यार बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इसमें इस रिक्रूटमेंट रिक्रूटमेंट ड्राइव में दो रोल हैं, ओके, एसोसिएट सॉफ्टवेयर इंजीनियर और फुल स्टैक इंजीनियर का, फुल स्टैक डेवलपर का। तो फिर मैं बोलूँगा अगर आप दोनों करते हैं तो फिर मे बी लेटर ये आपको हेल्प करे तो उस फुल स्टैक डेवलपर वाले you know role के लिए। तो फ़िलहाल मैं तो बोलूँगा कि मेल में कुछ मेंशन नहीं होता, ठीक है, बट बाद में शायद से after you know accepting L O I और अपलोडिंग डॉक्यूमेंट्स जो कि इंटरव्यू के बाद होता है, उसके बाद शायद से फिर ये सब डिसाइड होगा। बट अभी के लिए आप मान के चलो कि कुछ भी मेल में मेंशन नहीं होगा। ना moving on to the third question जो काफ़ी सारे लोगों ने पूछा था, तो मुझसे पूछा उन्होंने कि मैंने तो अपना एप्टीट्यूड भी अच्छा दिया है, मैंने अपना कोडिंग राउंड भी अच्छा दिया है, but still I haven't got my haven't received my communication mail, तो फिर कितना टाइम लग जाता है इसमें अप्रॉक्स? तो मुझे तो एक दिन बाद ही मेल आ चुका था कि you are eligible for the communication assessment, और फिर उसके बाद मैंने टेस्ट दिया था। बट मैंने बाकियों से बात किया तो किसी किसी का दो दिन में आया, किसी किसी का तीन तीसरे दिन आया है। तो मैं बोलूँगा यार कि आप तीन दिन मान के चलो, इसके बीच में आपको आ जाना चाहिए, अनटिल एंड अनलेस कुछ अगर कुछ मेजर ही डिले हो रहा हो। अगर तब भी नहीं आता तो try reaching out the Accenture support lines, वहाँ पे शायद से वो आपकी ये प्रॉब्लम रेक्टिफाई कर सकते हैं। Now moving on to the fourth question, मुझे एक पर्सन ने ये पूछा था कि ये जो कम्युनिकेशन राउंड है ये एलिमिनेशन राउंड है या नहीं है, या फिर इसके बेसिस पे आगे हमें भेजते हैं या नहीं है। तो यार मैं बोलूँगा देखो एलिमिनेशन राउंड नहीं है ये जो कम्युनिकेशन असेसमेंट है, बट आपको इसमें डेफिनेटली अच्छा परफॉर्म करना पड़ता है। अगर आप 60% से भी ऊपर परफॉर्म करते हो अच्छी तरह तो फिर आपके चांसेस हो जाते हैं कि आप इंटरव्यू के लिए बुलाए जाओ। कम्युनिकेशन राउंड ईजी रहता है, इसका फॉर्मेट के बारे में बस आपको जानने की ज़रूरत है और थोड़ी प्रैक्टिस की ज़रूरत है, उसके बाद आप इसे ईजिली अटैम्प्ट कर सकते हैं। अगर आपको कम्युनिकेशन राउंड के बारे में ज़्यादा जानना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा है, वो मेरी ही वीडियो है, आप जाके देख सकते हैं। And on top of that आप मुझे टेलीग्राम पे या फिर इंस्टाग्राम पे जो लिंक है मैंने नीचे डाल रखा है डिस्क्रिप्शन पे, तो आप वहाँ पे भी मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको हूबहू ऐसा ही एक सैम्पल वीडियो भेज दूंगा, ठीक है। तो कम्युनिकेशन राउंड के बारे में टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। तो अभी हम अगर बात कर रहे हैं कम्युनिकेशन राउंड की, तो एक और रिलेटेड क्यूरी है जिसके बारे में मैं बताना चाहूँगा कि काफ़ी सारे लोगों ने ये भी पूछा कि मतलब कम्युनिकेशन राउंड के बाद कितने दिन बाद आपका इंटरव्यू वाला मेल आ जाता है। तो मैं बोलूँगा यार अप्रॉक्स दो या तीन दिन बाद आपका इंटरव्यू वाला मेल आ जाना चाहिए। और इंटरव्यू वाले मेल में आपको <clears throat> choose करना पड़ता है एक पर्टिकुलर टाइम, जो कि एक मेंशन डेट पे ऑलरेडी आपका सेट होता है, तो आपको सिर्फ टाइम चूज़ करने की ज़रूरत है कि आपको इंटरव्यू कब देना है। तो अब बात करते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की जो कि रिलेटेड है कम्युनिकेशन असेसमेंट से ही। काफ़ी सारे लोगों ने ये भी पूछा कि कम्युनिकेशन असेसमेंट देने के लिए क्या हम हेडफोन, ईयरफोन यूज़ कर सकते हैं। तो मैं बोलूँगा हाँ, आप डेफिनेटली आप यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मैं तो रेकमेंड करूँगा कि आप ईयरफोन या फिर किसी तरह का हेडफोन यूज़ करिए, but make sure it has a mic, ठीक है। माइक बहुत ज़रूरी है। अगर आपने गलती से ऐसा ईयरफोन ले लिया या ऐसा हेडफोन ले लिया जिसमें माइक ही नहीं है, तो ऑब्वियसली यार एक नॉर्मल कॉमन सेंस वाली बात है, आप कम्युनिकेशन टेस्ट नहीं दे पाएंगे, वो आपका इनपुट लेगा ही नहीं। तो फिर किसी ईयरफोन को रिगार्डलेस वो चाहे मतलब वायर्ड है या फिर ब्लूटूथ वाला है, कोई दिक्कत नहीं है, आप किसी भी तरह का यूज़ कर सकते हैं। और बेटर एक लिसनिंग के लिए और बेटर you know input के लिए आप इसी तरह का कुछ डिवाइस यूज़ करिए। नाउ मुझे एक और क्वेश्चन आया था जो मुझे पूछा गया था, और वो क्वेश्चन था कि do I have to pronounce every sentence within the time limit. तो मैं बोलूँगा यार हाँ बिल्कुल, मतलब आप जितने ज़्यादा सेंटेंसेस क्लियरली और राइटली प्रोनाउंस कर सको वो तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि देखो जो टाइम लिमिट होता है वो आपका ट्वेंटी टू थर्टी सेकेंड्स का होता है, और ये एनफ टाइम होता है कि आप अच्छे से सुन के आप आराम से उनको रिप्लाई बैक कर सकते हो वही सेंटेंस। एंड मैं बताना चाहूँगा it takes approx twelve to fourteen days from the right from the you know date of exam to the result for the interview. इतना टाइम लग जाता है कि इसी बीच में आपके सभी प्रोसेसेस हो जाने चाहिए, या फिर कभी-कभी due to some other reasons थोड़ा और भी ज़्यादा टाइम लग सकता है। तो थोड़ा पेशेंस रखिए और आप थोड़ा वेट करिए, आपको दो या तीन दिन में तो आपको नेक्स्ट राउंड के लिए मेल आ जाना चाहिए। और एक और पर्सन ने मुझे पूछा कि आखिर लेंथ क्या होता है सेंटेंसेस का। यार ऐसे कुछ भी मतलब ऐसे फिक्स्ड लेंथ नहीं है, बट मैं बोलूँगा स्टार्टिंग में तो आपको मतलब बहुत छोटे-छोटे से और इजी सेंटेंसेस आते हैं, और बीच-बीच में शायद से एक दो आपको थोड़े से लेंदी लग सकते हैं, ऐसे सेंटेंसेस भी आते हैं, बट जो उसमें वर्ड्स होते हैं वो मतलब सिंपल ही होते हैं, कुछ हार्ड नहीं होता, बस आपको अच्छे से सुनने की ज़रूरत है। और जस्ट इन केस अगर आप मतलब कोई वर्ड आपको समझ ना भी आए तो मैं बोलूँगा उस केस में आप बीच में रुक मत जाना, कुछ भी मिलता जुलता बोल दो, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी अगर आपको समझ ही नहीं आया तो आप उसका कुछ कर ही नहीं सकते, तो कुछ भी मिलता जुलता बोल देना। और एक और चीज़ है जिसके बारे में मैं आपको थोड़ा आइडिया दे देना चाहता हूँ। जब आप इंटरव्यू क्लियर कर लोगे, हालांकि अभी मैं अपने रिजल्ट का ही वेट कर रहा हूँ, बट मुझे आगे का प्रोसेस का भी पता है जिसके बारे में मैं आगे वीडियो बनाऊंगा, वो सब्सक्राइब कर लेना, फिर इसी में सारे अपडेट्स आते रहेंगे। <laughs> तो अब बात करते हैं जिस चीज़ के बारे में मैं बात कर रहा था कि मतलब जब आप इंटरव्यू क्लियर कर लोगे तब आपको एल ओ आई आता है, लेटर ऑफ इंटेंट, और उसके बाद ही फिर आपका डॉक्यूमेंट अपलोड और वेरिफिकेशन वगैरह होता है। तो जो जो ऑर्डर रहता है वो ऐसा ही रहता है, आपका सबसे पहला जो aptitude test, then coding test, then communication test, then interview, then later on L O I, then upload of documents वगैरह। ओके, ठीक है, तो आपको टास्क दिए जाएंगे जो आपको क्लियर करने पड़ेंगे, जो आपको सबमिट करने पड़ेंगे आफ्टर the interview. But ये बात की चीज़ है, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, बट फिलहाल के लिए हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। और इसमें पूछा गया था कि मेरा तो एक बैकलॉग है, तो फिर क्या document verification के टाइम पे मैं क्या रिजेक्ट हो जाऊंगा या हो जाऊंगी? तो मैं बोलूँगा देखो, एक्सेंचर ने क्लियरली मेंशन किया था अपने मेल पे कि आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ऐसे होनी चाहिए कि कोई भी एक्टिव बैकलॉग नहीं होनी चाहिए। अगर आपने प्रीवियसली कोई है तो कोई दिक्कत नहीं है, वो क्लियर हो जानी चाहिए, but active means in the sense कि आपके फाइनल सेमेस्टर में या फिर कोई प्रीवियसली जो क्लियर नहीं हुई है वो नहीं होनी चाहिए। तो नो मैटर अगर आपने इंटरव्यू भी क्लियर कर लिया और बाकी के सभी राउंड्स भी मतलब अच्छे नंबर से क्लियर कर लिए, अच्छे स्कोर से क्लियर कर लिए, ठीक है, स्कोर के बारे में हालात तो पता नहीं, हालांकि नहीं पता होता, बट स्टिल अब आपको पता है कि आपका कैसा गया, ठीक है। तो आपने अगर वो बहुत अच्छे से भी कर लिया बट आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आ, मतलब प्रॉपर नहीं है, या फिर उसमें जो डेटा है वो मैनिपुलेटेड है, या फिर मैच नहीं कर रहा जो आपने पहले मतलब आ, दिया है, तो डेफिनेटली आपका जो ये ऑफर ऑफ एम्प्लॉयमेंट है रिवॉक हो जाएगा, ठीक है, और आपको सेकंड चांस नहीं मिलेगा। तो ध्यान रखिएगा फॉर्म भरने से पहले और बाद में भी कि जो आप डॉक्यूमेंट अपलोड करते हो वो ठीक है, वो करेक्ट हो और जो आपने पहले मतलब मेंशन कर रखा हो उसी से बिल्कुल एग्जैक्टली मिलते हो, वरना फिर आप मतलब हटा दिए जाओगे और फिर आपको कंसिडर नहीं किया जाएगा इस ड्राइव के लिए। और गाइज मैंने ऑलरेडी अपना इंटरव्यू एक्सपीरियंस अपने चैनल पे डाल रखा है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, और कम्युनिकेशन असेसमेंट वाले का भी एक्सपीरियंस डाल रखा है, उसका भी लिंक मिल जाएगा। तो ज़्यादा जानने के लिए तो आप जाके वो देख सकते हो। और आपको अब अभी भी अगर कोई डाउट है तो यार सीधा आप मेरे को मतलब टेलीग्राम पे या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। मैं अपने लेवल पे जितना भी मुझे पता है, जितना भी मुझे इन्फॉर्मेशन मिला है, मैं उसके अकॉर्डिंग ही आपको हेल्प कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। मैं सबको ही रिप्लाई कर रहा हूँ। So please consider subscribing to this channel, और मेरे व्लॉग्स भी देखना मत भूलना, वो भी अच्छे अच्छे हैं। सो, मैं भी देखो अभी रिजल्ट का वेट कर रहा हूँ, तो जैसे ही मुझे कुछ अपडेट आता है मैं इसी चैनल पे सब कुछ देता रहूँगा। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए good bye and take care and stay safe.